नमस्कार, India News का डिजिटल प्लेटफॉर्म देख रहे हैं आप और मैं हूं गरिमा श्रीवास्तव आपके साथ। अपने गाने को लेकर अक्सर कर सुर्खियों में रहने वाली मशहूर गायिका नेहा सिंह राठौर की मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही हैं। उन्हें कानपुर पुलिस ने up me ka ba के पार्ट टू को लेकर के नोटिस थमाया था और इसके बाद उनसे तीन दिन के भीतर जवाब मांगा, जिसके बाद अब नेहा सिंह राठौर अस्पताल में भर्ती हैं। उनकी तबियत खराब बताई जा रही है। इसका एक वीडियो उन्होंने खुद अपने सोशल मीडिया हैंडल ट्विटर पर शेयर किया है, जिसमें वो उनको ड्रिप लग रहा है और इसके साथ साथ उनके साथ में उनके पति हिमांशु भी मौजूद हैं। आपको बता दें कि up me ka ba का जो ये पार्ट टू उन्होंने रिलीज किया है अपने सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर, चाहे वो यूट्यूब हो, फेसबुक हो, ट्विटर हो, इन सभी जगहों पर नेहा सिंह राठौर ने अपना वीडियो डाला था जिसमें उन्होंने यूपी सरकार की जमकर आलोचना की थी। लेकिन इन सब के बीच अब कानपुर पुलिस ने उन्हें नोटिस थमाया और फिर उनसे तीन दिन के अंदर जवाब मांगा। और इन सब के बीच एक और बड़ी बात सामने आई है कि उनके पति जो हिमांशु हैं उन्हें दृष्टि आईएएस कोचिंग सेंटर से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। अब इन सब के बीच उनका भी हिमांशु हिमांशु का भी बयान, बड़ा बयान सामने आया है। उन्होंने अपने एक फेसबुक पोस्ट के जरिए ये इस बात की जानकारी दी कि दो दिन पहले उनसे कोचिंग सेंटर से इस्तीफा मांगा गया था और उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। लेकिन उन्होंने कहा कि उसे वो किसी भी तरह से नेहा के इस नोटिस को लेकर ना जोड़े, क्योंकि लोग इस तरह से जो दृष्टि आईएएस कोचिंग के दिव्य कीर्ति हैं उनका इस तरह से उनकी छवि धूमिल की जा सकती है। और उन्होंने कहा कि उनका बिहेवियर, उनका बर्ताव कोचिंग संस्थान में हमेशा से ही मेरे लिए हमेशा बेहतर रहा, वो काफ़ी बेहतर इंसान है और इसे किसी भी तरह से नेहा के केस को लेकर के, नेहा के गाने को लेकर इसे ना जोड़ा जाए। मेरा इस्तीफा इस वजह से नहीं हुआ है और इसे किसी भी तरह से इस आ, इस मेरे इस्तीफे को इस वाले केस से जोड़ा ना जाए और इनकी छवि को धूमिल ना किया जाए। इस तरह की बात खुद नेहा सिंह राठौर के पति हिमांशु ने कही है। सोशल मीडिया पर उनका ये पोस्ट भी तेजी से वायरल होने लगा है क्योंकि उन्होंने खुद अपना ये पोस्ट फेसबुक के जरिए शेयर किया है। वहीं नेहा सिंह राठौर की तबीयत खराब है और डॉक्टर ने उन्हें ये बात कही है, डॉक्टर ने उन्हें ये सलाह दी है कि अगर इससे ज्यादा नेहा सिंह राठौर स्ट्रेस लेती हैं तो ये उनके लिए बहुत ही ज्यादा घातक साबित हो सकता है। आगे इस मुद्दे पर क्या होगा, नेहा सिंह राठौर को जो नोटिस मिला है, इन सब के बीच इस नोटिस में मशहूर कवि कुमार विश्वास के भी ट्वीट सामने आए थे। जब नेहा को नोटिस मिला उसके बाद वो कवि ने, मशहूर कवि जो है कुमार विश्वास, उन्होंने कहा कि ये तो बहुत ही अच्छी बात है, जब इस तरह की आलोचनाएं होती हैं तो आप समझिए कि आप सही रास्ते पर हैं। ऐसा उन्होंने रीट्वीट किया था नेहा सिंह राठौर के एक पोस्ट पर और उन्होंने कहा कि आपकी ज़बान पर माता सरस्वती विराजमान है। इस तरह से लगातार कई ऐसे लोग हैं जो कि नेहा सिंह राठौर का समर्थन कर रहे हैं और कई ऐसे लोग हैं जो लगातार उनका विरोध कर रहे हैं। इस गाने को लेकर लगातार विरोध किया जा रहा है। up me ka ba का ये दूसरा पार्ट आया है। इससे पहले यूपी में काबा का पहला पार्ट आया था, जिसके बाद रवि किशन ने, जो कि गोरखपुर से सांसद हैं और मशहूर फिल्म अभिनेता हैं, उनका भी गाना सामने आया था कि यूपी में सब बा। ये चुनाव के पहले पहले ये गाना रिलीज हो गया था और जिसके बाद अब up me ka ba का दूसरा पार्ट सामने आ चुका है और इस गाने को लेकर लगातार विवाद छिड़ रहा है और इन सब के बीच अब neha singh rathore की तबीयत काफी बिगड़ी है, उन्हें अस्पताल में ड्रिप चढ़ाया जा रहा है। आगे क्या कुछ होगा और भी तमाम जानकारियां, तमाम खबरें इससे संबंधित हम आप सभी तक लगातार पहुंचाते रहेंगे। बने रहिए India News के साथ। धन्यवाद।